गुड मॉर्निंग चिल्ड्रेन बेटा आज हिंदी वन में हम निबंध पढ़ेंगे। निबंध का शीर्षक है पुस्तक की आत्मकथा। पुस्तक के बारे में हम जानेंगे, ठीक है? तो चलिए देखते हैं। यहाँ पर क्या राइट है, पहले मैं पढ़ लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको समझाऊँगी। मैं अपनी परीक्षा की तैयारी कर रहा था। रात के लगभग दस बज रहे होंगे कि अचानक मेरी आँख लग गई। यहाँ पर कोई बच्चा बता रहा है कि वो अपनी परीक्षा की क्या कर रहा था, तैयारी कर रहा था। और परीक्षा के समय रात में आप लोग भी पढ़ते होगे तो भी पढ़ाई कर रहा था, ठीक है। और रात के लगभग कितने बज रहे थे होंगे, दस बज रहे होंगे। और पढ़ते पढ़ते उसकी आँख लग जाती है। आँख लगना एक मुहावरा है जिसका अर्थ होता है नींद आना। पढ़ते पढ़ते वो क्या करता है, सो जाता है। उसके बाद देखते हैं, मुझे किसी के पुकारने की आवाज़ सुनाई दी। मैंने चारों तरफ देखा पर वहाँ तो कोई नहीं था। तभी उसे किसी पुकारने की आवाज़ सुनाई देती है, लेकिन वो जब जग कर चारों ओर देखता है तो वहाँ उसे कोई नहीं दिखाई देता है। फिर से मैंने वह आवाज़ सुनी। उसको वह आवाज़ दोबारा सुनाई देती है। कौन सी आवाज़ सुनाई दे रही थी, आगे देखिए। मैं तुम्हारी अलमारी से बोल रही हूँ, मैं तुम्हारी पुस्तक हूँ। पुस्तक किताब को बोला जाता है। तो उसने यह आवाज़ सुनी कि मैं तुम्हारी अलमारी से बोल रही हूँ और मैं तुम्हारी पुस्तक हूँ। यह सुनकर जैसे ही उस बच्चे ने अपनी अलमारी खोली, मैंने जब अलमारी खोली तो आश्चर्य का ठिकाना न रहा। उसको आश्चर्य हुआ कि वहाँ मेरी हिंदी की पुस्तक मुझे बुला रही थी। वहाँ पे हिंदी की उसकी किताब रखी हुई थी और वो उसको बुला रही थी। उसने मुझसे कहा कि क्या मैं अपनी कहानी तुम्हें सुनाऊं। यहाँ पर हिंदी की पुस्तक जो है वो अपनी कहानी, आत्मकथा का अर्थ ही होता है बेटा अपने बारे में बताना, तो उसको अपनी कहानी सुनाने के लिए बोलती है। अब देखिए पुस्तक क्या कहती है। नेक्स्ट पैरा में है बेटा, मैं ज्ञान का भंडार हूँ। पुस्तक में बहुत सारी ज्ञान की बातें लिखी होती है, हम लोग उसको पढ़ते हैं, सीखते हैं। लोग युगों युगों से मुझे पढ़कर ज्ञान प्राप्त करते रहे हैं।
पुराने ज़माने से ही लोग शिक्षा कैसे ग्रहण कर रहे थे? पुस्तक पढ़कर ही ज्ञान प्राप्त कर रहे थे। मैं मानव की तपस्या, लगन तथा परिश्रम का फल हूँ। जो मेहनत करता है बेटा, जो पढ़ता है लगन से, उसे ही ज्ञान प्राप्त होती है। मैं सबसे पहले कागज़ का आविष्कार चीन ने किया था, क्योंकि कोई भी पुस्तक जो होता है कागज़ को बंडल बनाकर ही बनाया जाता है। तो सबसे पहले कागज़ का आविष्कार कहाँ हुआ था? चीन ने किया था और उसके बाद अन्य देशों में इसका आविष्कार हुआ। तो वही यहाँ पे लिखा हुआ है बेटा, वहीं से यह अन्य देशों में पहुँचा। पुस्तक के रूप में ढलने के लिए मुझे अनेक कष्ट सहने पड़े। यह किताब अपनी आत्मकथा बता रहा है कि कागज़ से उसको पुस्तक बनने में क्या-क्या कष्ट सहने पड़े। अब देखिए क्या-क्या कष्ट सहने पड़े, तो आगे के पैरा में बताया जा रहा है। काट छांट मतलब बेटा उसका कटिंग किया गया, सिलाई, छपाई तथा जिल्द, जिल्द कवर को बोलते हैं। आप लोग देखे होंगे कि किताब का फर्स्ट में कवर होता है, जिल्द हो उसी को जिल्द बोला जाता है। बांधे जाने के कारण कष्टों को सहन कर आज मैं ज्ञान विज्ञान का भंडार मानी जाती हूँ। ऐसा हिंदी की पुस्तक उस बच्चे को बता रहा है। आज मेरे बिना संसार की कल्पना करना भी मुश्किल है। अगर ये किताब नहीं होते तो हम लोग किस चीज़ से पढ़ते? वही इसमें बताया जा रहा है कि उसके बिना संसार की कल्पना करना भी बहुत मुश्किल है। आजकल कंप्यूटर के आने से मेरा स्वरूप और सुंदर हो गया है। आजकल कंप्यूटर से प्रिंट हो जाते हैं ना बेटा, इसलिए यहाँ पे इस वाक्य में बताया गया है। आगे देखिए, जो लोग मेरा आदर नहीं करते मैं उनका तिरस्कार कर देती हूँ। जो लोग पुस्तक नहीं पढ़ते, पुस्तक का इज्जत नहीं करते, उन्हें ज्ञान की प्राप्ति नहीं होती है। इसीलिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि मैं उनका तिरस्कार कर देती हूँ। अतः मेरा सम्मान करो। यह पुस्तक बोल रहा है कि हमें पुस्तक की, किताब की क्या करनी चाहिए? इज्जत करनी चाहिए, सम्मान करनी चाहिए। मुझसे नई नई बातें सीख कर अपने जीवन में उतारो। पुस्तक में अनेक बातें लिखी होती हैं जिसे हम लोग को समझना है, पढ़ना है और साथ ही साथ अपने व्यवहारिक जीवन में भी उसका उपयोग करना है। मैं आगे उससे कुछ पूछूं, उससे पूर्व घड़ी का अलार्म बजा और मेरी आँख खुल गई। यहाँ पे आपने शुरू में देखा होगा कि एक बच्चे को यह सपने में उसकी हिंदी की पुस्तक क्या कर रही थी, अपनी कथा सुना रही थी। यहाँ पे जब वो बोला, हिंदी की पुस्तक बेटा बोली कि मुझसे सीखकर जो ज्ञान की बातें हैं वे अपने जीवन में उतारो। उसके आगे वो कुछ उससे पूछ पाता कि घड़ी का अलार्म बजा और उसकी आंखें खुल गई। तो ये निबंध था पुस्तक की आत्मकथा। गृह कार्य में आप लोगों को क्या करना है होमवर्क में बेटा, इसको आप लोग अपने हिंदी वन की कॉपी में इसको दिखेंगे और अच्छे से याद करेंगे। ओके बेटा, thank you.